नमस्कार साथियों, आज हम करेंगे कक्षा छठी की वर्कशीट। वर्कशीट संख्या है पच्चीस, जो बाईस December को आपके पास आ गई थी। कक्षा छठी की है और इसका मेन टॉपिक है दशमलव संख्याओं को जोड़ना। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा एग्जाम्पल दे रखा है, छोटा सा एग्जाम्पल इन्होंने दे रखा है कि शबाना अपने दोस्त के लिए दो उपहार खरीदने जाती है। एक उपहार पर इतनी छूट है, एक उपहार पर इतनी छूट है, दूसरे उपहार पर इतनी छूट है, तो कुल छूट उसको कितनी मिली है, इन्हें जोड़ना पड़ेगा। तो ये इसने जोड़ के दिखा रखा है यहाँ पे। और जोड़ना कैसे, इकाई में इकाई का अंक जुड़ेगा। जैसे इकाई का अंक कितने हैं, दो दशमलव तीन पाँच में दो है, दशमलव के जस्ट बाद वाला अंक दशांश होता है तीन, उसके अगला अंक शतांश होता है। ऐसे ही तीन दशमलव पाँच छः में तीन आपका इकाई का अंक है, पाँच आपका दशांश है और छः आपका शतांश है। ऐसे जुड़ते हैं, देखो कैसे जुड़ेंगे ये, पाँच और छः ग्यारह, हासिल एक लग जाएगी, पाँच और तीन आठ और एक नौ हो गया। और यहाँ इकाई में इकाई का अंक जुड़ जाएगा, कितना आ जाएगा पाँच, लेकिन हासिल ट्रांसफ़र हो सकते हैं। ठीक है, जोड़ेंगे तो हासिल ट्रांसफ़र हो सकते हैं। जैसे शतांश का जो हासिल आया था हमारा वो दशांश में जुड़ गया था। ठीक है, तो जब क्वेश्चन करेंगे आपको इजीली समझ में आ जाएंगे। देखिए बस आपको ध्यान रखना, इकाई में इकाई जुड़ेगा, दशांश में दशांश, शतांश में शतांश। यहाँ पे कुछ नियम भी दिए गए, इनको पढ़ लो आप। दशमलव संख्याओं को जोड़ने के लिए निम्न चरणों का पालन करते हैं। पहला, अंकों को एक नीचे एक पंक्तिबद्ध करके लिखें। पंक्तिबद्ध करके लिखना होता है। शून्य लगाओ ताकि संख्या समान लंबाई हो। पंक्तिबद्ध का मतलब समझ गए, इकाई के नीचे इकाई का अंक, दशांश के नीचे दशांश, शतांश के नीचे शतांश। और जहाँ भी अगर समान लंबाई की नहीं है संख्या तो शून्य लगा के बना लो, आगे पीछे दोनों साइड शून्य हम लगा सकते हैं दशमलव के। जैसे मैंने लिख दिया चार दशमलव सात, तो यहाँ भी जीरो लगा सकते हैं और यहाँ भी कितने भी जीरो लगा सकते हैं। ठीक है, अब आगे देखिए इसमें उदाहरण दे रखा है, इसमें जब डायरेक्ट क्वेश्चन कर लेते हैं हम। जैसे इसने उदाहरण क्या दिया था कि एक दशमलव चार पाँच है और एक संख्या एक दशमलव तीन, समान समान लंबाई की नहीं है, तो हमारे पास दशमलव के बाद तीन अंक थे, तो हमें तीन अंक बनाने के लिए दो जीरो लगा दिए। अब इसको जोड़ के दिखा रखा है यहाँ पे, दो में दो जुड़ गया, पाँच में पाँच, चार तीन सात, एक एक दो, ये आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ईजी है, ज़्यादा टफ नहीं है। इसमें और आगे बढ़ते हैं। तो ये क्वेश्चन इसने घर से करने के लिए दे रखे हैं, देखिए चलो अभी यहीं कर लेते हैं इन क्वेश्चनों को। तो देखिए क्वेश्चन मैंने आपके लिए जूम कर ली है। जैसे ये क्वेश्चन इनको जोड़ना है तो ध्यान से देखिए, जीरो दशमलव जीरो सात, ठीक है। मेरा काम ये है कि दशमलव के नीचे दशमलव लिख दो, ठीक है, लिख दिया। अब आपको इकाई दहाई मिलाने की जरूरत ही नहीं है। दो यहाँ पे है, छः यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, ठीक है। अब जोड़ दो इसको, सात रे कितना हो गया आठ, छः में ज़ीरो जोड़ोगे छः और दो में ज़ीरो जोड़ोगे दो तो ये उत्तर आ जाएगा आपका। ठीक है, इसको नोट कर लेना। अगला क्वेश्चन देख लो। अगला है तेईस दशमलव दो छः। इसमें क्या जोड़ना है? दशमलव के नीचे दशमलव लिखो पहले। दशमलव के बाद एक एक है, यहाँ कितना है? पाँच छः। अब जोड़ लो, छः एक सात, दो एक तीन, पाँच और तीन आठ, छः और दो आठ, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, इजी है। अब इनको रफ कर देता हूँ मैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन बहुत आसान है, आपको ट्रिक ध्यान रखनी बस। अगला क्वेश्चन है हमारे पास दो सौ पचास दशमलव जीरो तीन तीन, दशमलव के नीचे दशमलव लिखना है, लिख दिया। अब यहाँ पे दशमलव के बाद नौ नौ है, ठीक है भाई। इसी आगे क्या है? तिरसठ है। और एक बार ध्यान रखना, इसको तिरसठ को ऐसे पढ़ेंगे, तिरसठ दशमलव नौ नौ, बाद के अंक इकट्ठे नहीं पढ़े जाते, अकेले पढ़े जाते हैं। कभी ऐसे बोलो तिरसठ दशमलव निन्यानवे, नहीं गलत हो जाएगा, तिरसठ दशमलव नौ नौ। अब इसको जोड़ना है भाई, यहाँ पे लेंथ बराबर करनी है, जीरो लगा दो, यहीं बराबर करनी जीरो लगा दो। तीन में जोड़ जोड़ोगे तीन, नौ और तीन कितना हो जाएगा बारह, नौ और तीन बारह हो गया, इसका हासिल ऊपर चला जाएगा तो नौ और एक कितना हो गया दस, फिर हाँ दशमलव लगा दो, फिर नौ एक दस हुआ था तो हासिल ऊपर चला गया था अगले में, तीन एक चार, पाँच और छः ग्यारह, फिर हासिल ऊपर गया दो और एक तीन, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, हासिल दशमलव को क्रॉस भी कर सकते हैं, दशमलव के बाद का हासिल था ये। ठीक है, नौ एक दस यहाँ चला गया था जो। अगला क्वेश्चन देख लीजिए आप। अगला है एक सौ तेईस दशमलव तीन दो एक, हमें जोड़ना है इसमें जीरो दशमलव एक दो तीन। और देखिए यहाँ पे लेंथ बराबर नहीं है, तीन अंक है, यहाँ एक ही है, तो दो जीरो लगा दो। अब जोड़ लो, तीन पीछे से जोड़ते हैं, तीन एक चार, इस अंक से जोड़ते हैं हमेशा पीछे से, दो और दो चार, तीन एक चार, आगे यूँ के यहाँ आ जाएंगे, जीरो में जोड़ोगे तो ये आंसर हो जाएगा आपका। ठीक है, अब लास्ट क्वेश्चन है इसमें, सेकंड वो कर लेते हैं। तो लास्ट क्वेश्चन देखिए आपके पास ये क्वेश्चन आ गया है, इस क्वेश्चन को पढ़ लो एक बार। नेहा मक्कड़ ने गणित की एक पुस्तक के लिए पचासी दशमलव चार पाँच रुपये, विज्ञान की पुस्तक के लिए एक सौ पाँच दशमलव नौ नौ खर्च किए। नेहा मक्कड़ द्वारा खर्च की गई राशि बतानी है। अब नेहा की राशि लिख लो इस साइड, नेहा की कितनी है पिचासी दशमलव चार पाँच। नेहा मक्कड़ पूरा नाम है इसका शायद, चलो कोई नेहा लिख लेते हैं। और ये किसने गणित पे खर्च की थी और कितनी है, दशमलव यहाँ लगा दो निन्यानवे और यहाँ पे लिखो पाँच जीरो एक। ये कहाँ खर्च की थी इसने, विज्ञान की पुस्तक के लिए। अब कुल राशि बतानी कितनी खर्च की। अब यहाँ बराबर करने के लिए ऊपर भी कम पढ़ सकते हैं, ऊपर यहाँ दो अंक का दशमलव से पहले तो तीन अंक बना दो, बराबर हो गए। अब जोड़ो, मैं थोड़ा सा ऊपर की लाइन को रफ कर देता हूँ।
ठीक है, आप जोड़ो देखिए, नौ और पाँच चौदह का चौका हासिल एक, नौ और चार तेरह एक चौदह का चौका हासिल एक, पाँच और पाँच दस एक ग्यारह का इक्का हासिल एक, आठ एक नौ और एक। तो ये एक सौ इक्यानवे दशमलव चार चार रुपये उसने खर्च किए दोनों पुस्तकों पर। आंसर हो गया। तो आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें, तभी वो भी हमारी वीडियो से सीखते रहें कुछ ना कुछ और हमारे साथ बने रहे। हम जल्दी आपके लिए अगली वर्कशीट का सोल्यूशन भी लेके आएंगे। Thanks for watching, bye bye friends.